एवरीवन, ये वीडियो जो है वो CLASS 8 के स्टूडेंट्स के लिए है। आज मैं वीडियो को स्लाइड में नहीं डाल रही हूँ क्योंकि चूंकि मैथ्स आज हम लोगों को पढ़ना है तो मैथ्स जो है हम लोग को समझने की चीज़ है, तो स्लाइड में डालेंगे तो अच्छे से समझ में नहीं आएगा, तो इसको हम लोग करके देखेंगे, ठीक है। देखिए आपको फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपको बोल रहा है कि इसमें से कौन सा जो है रैशनल नंबर है। तो रैशनल नंबर का पहचान क्या होता है कि कोई भी नंबर जो है जब पी बाई क्यू के फॉर्म में होता है, यानी कि जब ऊपर कुछ न्यूमिनेटर हो और नीचे कुछ डिनोमिनेटर हो और नीचे वाला डिनोमिनेटर जो है वो जीरो नहीं होना चाहिए, अगर जीरो होगा तो वो रेशनल नंबर नहीं होगा। तो यहाँ पर क्यू जो है यानी कि नीचे वाला जो है वो जीरो नहीं होना चाहिए। तो देखिए कौन कौन रेशनल नंबर है, यहाँ पे ऊपर कुछ है नीचे कुछ है, नीचे वाला जीरो नहीं है तो ये बिल्कुल रेशनल नंबर है, है कि नहीं। ये देखिए यहाँ पे ऊपर कुछ है नीचे कुछ है, नीचे वाला जीरो नहीं है, बिल्कुल रेशनल नंबर है। यहाँ पे भी ऊपर कुछ है नीचे कुछ है, नीचे वाला जीरो नहीं है तो ये भी रेशनल नंबर है। यहाँ पर देखिए ऊपर कोई नंबर है नीचे कोई नंबर है, लेकिन नीचे वाला क्या हो गया है, जीरो हो गया है, तो ये रेशनल नंबर नहीं होगा। तो यहाँ पर क्या लिखेगा, नॉट ए रैशनल नंबर। आई बात आपको समझ में? तो इसको ऐसे सॉल्व करना है। सेकंड वाला में जो है आपको बोल रहा है कि इनमें से कौन सा जो है स्टैंडर्ड फॉर्म में है। तो स्टैंडर्ड फॉर्म उस फॉर्म को बोलते हैं ना जब आप इसको और ज्यादा काट कूट करके छोटा नहीं कर सकते हो। जैसे देख लीजिए यहाँ पे सेवन और नाइन है, तो सेवन और नाइन को अब आप इसको और नहीं काट सकते हो किसी भी नंबर से, तो इसको हम लिख देंगे कि ये जो है अपने स्टैंडर्ड फॉर्म में है। लेकिन ये देखिए ये वाला क्वेश्चन, इसमें जो है हम सत्रह से दोनों को काट सकते हैं, वन और फाइव बार में कट जाएगा, तो इसको लिखेंगे नॉट इन स्टैंडर्ड फॉर्म। और आपको जब ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है तो आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है, तो इसको काट कर हम क्या लिख देंगे, माइनस वन बाई फाइव इसका आंसर हो जाएगा। आई बात समझ में? यानी काट नहीं सकते हैं तो स्टैंडर्ड फॉर्म में है, और अगर काट सकते हैं तो स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है। इसको आपको रिप्रेजेंट करना है नंबर लाइन पर, ठीक है। तो देखिए नंबर लाइन पर कैसे रिप्रेजेंट करते हैं वो मैं आपको इधर बता देती हूँ। <clears throat> जैसे मान लीजिए कि इसके नीचे सेवन है, ठीक है, सबके नीचे, तो यहाँ पर जो है आप ऐसे नंबर ड्रॉ कर लीजिए, यहाँ पे ऐसे ऐसे मान लीजिए कि हम ड्रॉ कर लिए, ठीक है। यहाँ पर है जो जीरो हो गया, ठीक। इधर जो है आप नंबर देते जाइए बहुत सारा, <clears throat> one two three four five six seven ठो लाइन इधर खींच लीजिए, one two three four five six, seventh line यही हो गया यहाँ पे। अब जो है यहाँ पर आप लिख लीजिए one by seven, two by seven, three by seven, four by seven, इस वाले नंबर के पास फाइव बाई सेवन, और यहाँ पे सेवन बाई सेवन का मतलब सिक्स बाई सेवन, और सेवन बाई सेवन का मतलब वन, चाहे सीधे सेवन बाई सेवन भी लिख सकते हो आप लोग। इधर क्या लिखेंगे, minus one by seven, minus two by seven, minus three by seven, minus four by seven, minus five by seven, minus six by seven और माइनस सेवन बाई सेवन या फिर माइनस वन भी लिख सकते हो, वही कट के हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए अब आपको क्या क्या रिप्रेजेंट करना है, देखिए थ्री बाई सेवन को रिप्रेजेंट करना है, ठीक है, थ्री बाई सेवन, ठीक। तो देखिए यहाँ पे थ्री बाई सेवन कहाँ पे है, यहाँ पे है, ठीक? तो यहाँ पे लिख दीजिए ए और नीचे लिख दीजिए ए जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है क्या चीज़ को? थ्री बाई सेवन को। अब आपको आगे रिप्रेजेंट करना है क्वेश्चन में देखिएगा तो माइनस फोर बाई सेवन को रिप्रेजेंट करना है, ठीक है? तो माइनस फोर बाई सेवन कहाँ पर है? यहाँ पर है, ठीक है? तो यहाँ पर लिख दीजिए बी और बी जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है क्या चीज़ को? माइनस फोर बाई सेवन को, ठीक है? उसके बाद जो है अगर आप क्वेश्चन देखिएगा तो आपको रिप्रेजेंट करना है इलेवन बाई सेवन को, ठीक है? तो इलेवन बाई सेवन और इसके आगे आपको जाना पड़ेगा, जैसे कि ये सेवन बाई सेवन हो गया। अब इसके आगे क्या हो जाएगा? Eight by seven, nine by seven, ten by seven, इधर आपका इलेवन बाई सेवन, थोड़ा पेज आप लंबा लीजिएगा और यहाँ पे आप रिप्रेजेंट करके उसको लिखिएगा। ये पेज छोटा पड़ रहा है, इसकी वजह से मेरे को दिक्कत हो रहा है। यहाँ पे माइनस सेवन बाई सेवन है, ठीक है, इसके आगे क्वेश्चन में। तो माइनस सेवन बाई सेवन के लिए मान लीजिए कि <clears throat> यहाँ पे हमारा आ रहा है ना माइनस सेवन बाई सेवन तो यहाँ पे हम मान लीजिए लिख दिया सी और सी क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं यहाँ पर? माइनस सेवन बाई सेवन को, ठीक है? तो इस तरीके से जो है आप अभी इसमें फाइव दिया हुआ है ना तो यहाँ पे जो नीचे हम सेवन लिखे उसको आप फाइव लिखिएगा, ठीक है? चलिए, अब जो है आपको यहाँ पर फिलअप करना है। देखिए, बारह है, ठीक है? तो बारह है यहाँ पर तो बारह और यहाँ पर बहत्तर कर दिया है। तो बारह में क्या चीज़ से गुना करने पे बहत्तर आएगा, थोड़ा सोचिए तो छः से गुना करने पे आएगा ना, बारह छक बहत्तर। तो जितना नीचे वाले में गुना किया है उतना ही आप ऊपर वाले में कर दीजिए। तो छः से इसमें गुना किया तो छः से इसमें भी कर देंगे, ग्यारह छक छाछठ, ये इसका आंसर हो जाएगा। वैसे ही इसमें देखिए, इसमें क्या चीज़ से गुना किया, ग्यारह से ये बाईस हो गया है तो ग्यारह दूनी बाईस तो बारह दूनी चौबीस, ठीक है? इस तरीके से इसको बनाइएगा। और इनमें से पूछा है कि कौन सा जो है आपको बड़ा है, ठीक है? तो कौन सा बड़ा है इसके लिए हम आपको बताए हैं बहुत बड़ा तरीका। इसका इससे गुना करेंगे माइनस कितना हो जाएगा? माइनस छत्तीस बारह चौक अड़तालीस माइनस अड़तालीस हो जाएगा और इसका इससे गुना करेंगे तो नौ पच्चीस पैंतालीस हो जाएगा। कौन बड़ा है? ये बड़ा है, इधर वाला माइनस पैंतालीस तो इन दोनों में भी जो है इधर वाला बड़ा हो जाएगा, ठीक है? तो ग्रेटर कौन है? ये वाला, ये आपका आंसर हो जाएगा। इसी तरीके से स्मॉलेस्ट पूछ रहा है तो फिर से सेम तरीका इसका इससे गुना करेंगे तो अठारह सत्तर माइनस छप्पन और तेरह तेरह को आठ से गुना करेंगे तो तेरह अठे <clears throat> एक सौ कितना होता है? चार। हम्म। तो कौन बड़ा है? ये बड़ा है तो इन दोनों में जो है यही बड़ा हो जाएगा। असेंडिंग ऑर्डर है तो पहले सबसे असेंडिंग और डिसेंडिंग तो सबको आता है। असेंडिंग और डिसेंडिंग मैंने बहुत बार बताया है आप लोगों को। सबसे बड़ा असेंडिंग में पहले सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा उससे बड़ा, लास्ट में सबसे बड़ा। और डिसेंडिंग में जो है आपको सबसे बड़ा पहले लिखा जाता है, उसके बाद छोटा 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 करके लिख दिया जाता है। तो ये आप कीजिएगा, जिनके पास बुक नहीं है वो लोग क्वेश्चन कॉपी कर लीजिए वीडियो को पॉज करके, और जिन लोगों के पास बुक है वो लोग सीधे बुक में से जो है इसको उतार कर और अपना क्वेश्चन बनाएंगे सारा का सारा। चलिए रहने देते हैं आज के लिए इतना ही, फिर आप लोग से कोई नया चैप्टर पढ़ेंगे हम लोग। Thank you very much.